नमस्कार दोस्तों, मैं राजिका अग्रवाल स्वागत करती हूँ आप सभी का आज की इस वीडियो के अंदर। इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ साइंस के सिलेबस की, और ये साइंस का सिलेबस है किस एग्जाम के लिए, तो ये बात करनी तो बहुत ज़रूरी है भाई। पता नहीं होगा कि एग्जाम कौन सा है, कौन सा साइंस का सिलेबस है, तो बात करने से मतलब क्या है। तो मुद्दा ये है कि ये जो आपका साइंस का सिलेबस है मैं आपसे डिस्कस करने वाली हूँ लैब असिस्टेंट एग्जाम के लिए। अक्सर बच्चों को ये दिक्कत रहती है कि मैम ठीक है दो पेपर होंगे, paper first paper second. Paper one के अंदर आपकी जीके आएगी, पेपर सेकंड के अंदर आपकी पूरी साइंस आने वाली है। साइंस में कौन से टॉपिक आने वाले हैं, किन टॉपिक्स का ज़्यादा वेटेज रहता है, किस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम के अंदर बनते हैं, ये सारी बातें आज की इस वीडियो के अंदर क्लियर क्लियर हम करने वाले हैं। तो देखो, सबसे पहले जो आपका लैब असिस्टेंट का एग्जाम होता है उसके दो पेपर होंगे, पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड। पेपर फर्स्ट के अंदर आपके आने वाली है पूरी जीके। जीके का जो पेपर होगा उसमें प्रश्नों की संख्या रहेगी 100 और हर एक क्वेश्चन आपके दो नंबर का रहेगा, यानी कि 200 नंबर का आपका ये पेपर होने वाला है। टाइम मिलेगा आपको दो घंटे। यहाँ पर जो टोटल मार्क्स लिखे हैं वो आपके दोनों पेपर के मिला के लिखे हैं कि 400 नंबर के होंगे दोनों पेपर मिला के, यानी कि 100 क्वेश्चन आपके जीके में आने वाले हैं 200 नंबर के और 100 क्वेश्चन आपके यहाँ पर आने वाले हैं साइंस के। जीके का जो आपका सिलेबस है वो आपको पता ही है। बात करते हैं यहाँ पर यहाँ पर साइंस के सिलेबस की। तो साइंस का जो आपका प्रश्न पत्र होगा यानी कि पेपर होगा उसमें भी आपके 100 क्वेश्चन आएंगे, 200 नंबर के, दो घंटे का टाइम आपको मिलेगा, यानी कि आपके टोटल 400 नंबर का पेपर होगा। अब बात यह है कि जो साइंस है उसके अंदर आने क्या क्या वाला है, तो सबसे पहला तो जो आपके सेकेंडरी लेवल तक की साइंस है वो आएगी भाई पूरी। दूसरा, सीनियर सेकेंडरी लेवल तक जो आपकी साइंस है सीनियर सेकेंडरी लेवल पर वो कौन कौन सी आने वाली है, तो बायोलॉजी की बात करने वाले हैं, फिजिक्स की बात करने वाले हैं और केमिस्ट्री की बात करने वाले हैं। इन तीनों में से कौन कौन से टॉपिक आपके यहाँ पर कवर होने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं कि भाई क्या नेगेटिव मार्किंग है क्या, कितने परसेंट मार्क्स लाने ज़रूरी हैं। तो इन सब की बातों की यहाँ पर बात यह है कि वन थर्ड आपके नेगेटिव मार्किंग है, अगर आपने क्वेश्चन गलत किया है तो वन थर्ड आपकी नेगेटिव मार्किंग होगी। दूसरा, आपके लिए न्यूनतम मार्क्स लाना ज़रूरी है 40%। आपके 40% से कम मार्क्स आए तो आपको नियुक्ति नहीं दी जाएगी।
तीसरी चीज, आपके एमसीक्यू बेस्ड जो है पेपर रहेगा पूरा और आपको मल्टीपल चॉइस वाले क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। एक क्वेश्चन के लिए एक कोई आंसर आपको उस ऑप्शन में से सेलेक्ट करना होगा। ये आपकी रही बात नेगेटिव मार्किंग की, कैसा पेपर आएगा उसकी। अब देखते हैं यहाँ पर आपका जो साइंस का सिलेबस है उसके बारे में। तो सबसे पहली चीज कि टेंथ तक की साइंस, सेकेंडरी लेवल तक की साइंस, एक तो आपको पूरी उसका ज्ञान होना चाहिए। अब उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, जैसे कि आपके केमिकल रिएक्शंस हो गई, जैसे कि आपके कार्बन के बारे में बात हो गई, कार्बन के क्वेश्चन खूब देखने को मिलते हैं, जैसे आपके आवर्त सारणी की बात हो गई, जैव प्रक्रम की बात हो गई, फिजिक्स से आपके कुछ चुंबकीय प्रभाव, विद्युत के प्रभाव, ये सारी चीज़ें आपके एग्जाम के अंदर आपको देखने को मिल जाएगी। अम्ल क्षार के बारे में तो टेंथ तक की साइंस आपको ये पढ़नी है, पहली चीज़, ठीक है। कुछ नहीं करना, टेंथ की एनसीईआरटी उठाओ और उस एनसीईआरटी को पूरा पूरा पढ़ डालो। एनसीईआरटी इतना बढ़िया रामबाण है किसी भी एग्जाम के लिए कि एनसीईआरटी पढ़ ली तो ऐसे सीधे के सीधे छपे क्वेश्चन दिखते हैं तुम्हें एग्जाम के अंदर, समझ रहे हो ना। तो यहाँ पर ये आप एनसीईआरटी पढ़ लीजिए टेंथ के लिए। अब बात करते हैं कि आपके जो सीनियर सेकेंडरी लेवल है उस पर बायोलॉजी के कौन-कौन से टॉपिक आपको कवर करने हैं। बायोलॉजी का मतलब है जीव विज्ञान, जंतुओं से रिलेटेड जो साइंस है उसमें आपके क्या-क्या आने वाला है। देखो भाई, सबसे पहले कि आपके यहाँ पर शैवाल, कवक, आपके यहाँ पर लाइकेंस, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, आपके जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म पादपों के सामान्य लक्षण। बेसिकली यहाँ पे आपसे कहा गया है कि पादपों का जो विकास है उसके बारे में क्वेश्चन आएंगे कि आपके पहले ब्रायोफाइटा आए, फिर टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, ये कैसे कैसे आए, इन सब के बारे में और इनकी क्या विशेषता है। जैसे कि आपके जो जिम्नोस्पर्म है और एंजियोस्पर्म है बीजधारी पादप होते हैं। ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम के अंदर इनके लक्षणों से रिलेटेड आएंगे। तो पादपों का विकास आपको पढ़ना है। दूसरा देखिए, यहाँ पर आपके आवृतबीजी पादपों की आकार की मूल, जैसे कि स्तंभ व पर्ण की संरचना, रूपांतरण, पुष्प व बीज की संरचना, ठीक है। तो आपके यहाँ पर आवृतबीजी पादपों की संरचनाओं के बारे में, जड़, तना कितने प्रकार के होते हैं, इन सब के बारे में, इनका बीज कैसा होता है, इनके बारे में। अगला आपसे यहाँ कहा है पादप शरीर, जो आपके प्लांट एनाटॉमी है उसके बारे में क्वेश्चन है। ऊतक व ऊतक तंत्र और द्वितीयक वृद्धि, सेकेंडरी ग्रोथ और आपके प्लांट टिश्यू, जैसे कि आपके जाइलम हो गया, फ्लोएम हो गया, कितने टाइप के टिश्यू हैं जो प्लांट्स के अंदर पाए जाते हैं, उनके रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम के अंदर देखने को मिलेंगे कि भाई जाइलम जो है वो किसका संवहन करता है, तो जाइलम आपके जल का संवहन कर रहा है, फ्लोएम जो है वो खाद्य पदार्थों का संवहन कर रहा है। इस टाइप से आपको ऊतकों के बारे में पढ़ना है, पादपों के ऊतकों के बारे में।
अगला देखिए यहाँ पर, अगला है पादप कार्यकी। तो आपके जैसे एनिमल्स के अंदर पूरे फंक्शंस होते हैं, ऐसे प्लांट्स के अंदर भी तो होते होंगे, तो उनके बारे में आएगा। परासरण, जल अवशोषण, रसारोहण, वाष्पोत्सर्जन, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया, श्वसन, पादप वृद्धि व गतियां। तो ये सब आपके सीनियर सेकेंडरी लेवल का जो है आपको इसके अंदर पढ़ना है कि किस तरीके से फोटोसिंथेसिस होता है, किस तरीके से रेस्पिरेशन की प्रोसेस होती है, वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया होती है प्लांट्स के अंदर। ठीक है भाई, अगला देखिए यहाँ पर पर्यावरण अध्ययन। तो यहाँ पर आपको पढ़नी है ecology and environment. Ecology and environment के अंदर आपको सारे इकोसिस्टमों के बारे में पढ़ना है, जैसे कि आपके पृथ्वी पर पाए जाने वाला इकोसिस्टम, समुद्र के अंदर पाए जाने वाला इकोसिस्टम, इकोसिस्टम के कितने प्रकार के जो है घटक होते हैं, ऊर्जा का प्रवाह कैसे होता है, पोषी स्तर से एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर पर एनर्जी फ्लो कितना होता है, ये नियम किसने दिया, ये शब्द किसने दिया, ऐसे क्वेश्चन आपको एग्जाम के अंदर देखने को मिलेंगे। साथ के साथ यहाँ पर आपके ये जो चक्र होते हैं, फास्फोरस चक्र हो गया, जल चक्र हो गया, आपके ये सारे चक्र के क्वेश्चन भी देखने को आपको एग्जाम के अंदर मिलते हैं। तो ये सारी चीजें आपको इसके अंदर पढ़नी रहेगी। देखिए पर्यावरण अध्ययन के अंदर पारिस्थितिकी तंत्र की संरचना, प्रकार, ऊर्जा प्रभार, भू रासायनिक चक्र, जिसके अंदर आपके carbon, phosphorus, sulphur, water cycle, ये सारी आपको पढ़नी रहेगी। पारिस्थितिकी अनुकूलन, पर्यावरण प्रदूषण, समष्टि पारिस्थितिकी और जैव विविधता, ये सारी बातें आपको यहाँ पर पढ़नी है। ठीक है, चलो आगे देखो, आगे वाला जो भाग है वो है आपके बायोटेक्नोलॉजी का। तो इसमें जितनी भी टेक्निक्स हैं, कोई अगर आपके नई टेक्निक्स डेवलप हुई हैं तो उसके बारे में, आपके जो ट्रांसजेनिक जीव होते हैं, पादप बनाए गए हैं अलग अलग जो है इंजीनियरिंग, जेनेटिक इंजीनियरिंग के थ्रू जो आपके जंतु या पादप बनाए गए हैं उनके बारे में क्वेश्चन आते हैं बायोटेक से। तो देखो सामान्य जानकारी होनी चाहिए, पुनर्योजित डीएनए तकनीक, ट्रांसजेनिक पादप और जंतु, नैतिक मुद्दे, कृषि चिकित्सा क्षेत्र में जैव प्रौद्योगिकी का अनुप्रयोग। तो ये है आपके बायोटेक्नोलॉजी की बात है भाई। आगे देखो अब यहाँ पर इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ प्लांट, जो हमारे पादप है उनकी क्या आर्थिक महत्व है उसके बारे में। और अगला है सेल। सेल में आपको प्रोकैरियोट्स, यूकैरियोट्स, इन दोनों में कैसी सेल स्ट्रक्चर होती है, कौन से कोशिका अंग पाए जाते हैं, कौन सी विशेषता होती है, किस कोशिका अंग का क्या कार्य है, किसे क्या कहा जाता है, ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। तो देखो संरचना आपके प्रोकैरियोट यूकैरियोटिक दोनों की, कोशिका सिद्धांत और कोशिका विभाजन, सेल डिवीजन भी पढ़ना है भाई इसमें। सेल डिवीजन, समसूत्री विभाजन और अर्धसूत्री विभाजन, ये दोनों पढ़ने हैं। प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज, ये जो भी अवस्थाएं आती है सब आपको पढ़नी है इसके अंदर।
ठीक है, अगला देखिए यहाँ पर, अगला जो है अब इसका भाग बी है बायोलॉजी का ही। तो देखिए भाग बी के अंदर जेनेटिक्स की बातें करनी है। जेनेटिक के अंदर क्या आता है भाई, जो आपके आनुवंशिकी है, मेंडल साहब ने जो अपने एक्सपेरिमेंट किए थे पाइसम सेटाइवम उद्यान मटर के ऊपर, उसके ऊपर प्रयोग करने के लिए उन्होंने केवल इसको ही क्यों चुना, कौन कौन से जो है इसमें नियम उन्होंने दिए, कौन कौन सी बातें उन्होंने बताई, ये सब बातें आपको इस जेनेटिक्स के अंदर पढ़नी है। तो देखो मेंडल के नियम, सामान्य शब्दावली, जीन किसे कहते हैं, क्रोमोसोम किसे कहते हैं, मोनोहाइब्रिड क्या है, डाई हाइब्रिड क्या है, ऐसी शब्दावली। डीएनए आरएनए की संरचना, वंशागति का आणविक आधार, यानी कि इसमें जो सेंट्रल डोगमा है आपका, डीएनए से डीएनए रेप्लिकेशन, डीएनए से आरएनए ट्रांसक्रिप्शन, आरएनए से प्रोटीन ट्रांसलेशन, वो भी आपको पढ़ना है। मनुष्य में लिंग निर्धारण और आनुवंशिकी विकार, मनुष्य में लिंग निर्धारण एक्स वाई प्रकार का जो होता है वो देखना है आपको। साथ के साथ जेनेटिक डिसऑर्डर जो है, जैसे कि आपके हीमोफीलिया है, सिकल सेल एनीमिया है, आपके थैलासीमिया है। बात करें क्रोमोसोमल डिसऑर्डर्स की तो आपके कि भाई तेरहवें गुणसूत्र पर ट्राइसोमी होगी तो कौन सा सिंड्रोम होता है, इक्कीसवें गुणसूत्र पर ट्राइसोमी होगी तो कौन सा सिंड्रोम होता है। ऐसे क्वेश्चन आपको जेनेटिक्स से देखने को मिलते हैं। अगला देखिए यहाँ पर क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल किंगडम, जो आपका पूरा का पूरा क्लासिफिकेशन है, अकशेरुकी का संघ तक तथा कशेरुकी का वर्ग तक वर्गीकरण आपको पढ़ना है कि भाई अपन जब भी फाइव किंगडम प्रणाली पढ़ते हैं कि व्हिटेकर साहब ने वो Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia दिए, फिर कैसे इनको आगे जो है डिवाइड किया एनिमेलिया को, तो आपके कॉर्डेट्स नॉन कॉर्डेट्स में ये सारी चीजें आपको यहाँ पे पढ़नी है। अगला आपका जो रहेगा टॉपिक वो होगा पूरा ह्यूमन फिजियो से रिलेटेड है। ह्यूमन फिजियो से क्या रिलेटेड है, देखो इसमें पूरा डाइजेशन, पाचन तंत्र हो गया, रेस्पिरेटरी सिस्टम हो गया, आपका यहाँ पर एक्सक्रीटरी सिस्टम हो गया, फिर साथ के साथ आपके फूड न्यूट्रिशन। तो देखो इसके अंदर आपका ह्यूमन फिजियो आ गया है, यानी कि हमारे अंदर जो सिस्टम्स है उनके बारे में, रेस्पिरेटरी सिस्टम हो गया, एक्सक्रीटरी सिस्टम हो गया, डाइजेस्टिव सिस्टम हो गया, साथ के साथ यहाँ पर आपके प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट, विटामिन है, तो यानी कि यहाँ पर आपके फूड न्यूट्रिशन भी आ गया, फूड एंड न्यूट्रिशन भी आपको यहाँ पर पढ़ना रहेगा। ठीक है भाई, ये सारी चीजें आपको पढ़नी है और आपको यहाँ पर क्रेब्स साइकिल और ग्लाइकोलाइसिस भी पढ़ना है। ठीक है भाई, ये सारी चीजें ये हिंदी में लिखी हुई है इधर कि श्वसन आपके कितने प्रकार का, एरोबिक, एनएरोबिक, एरोबिक में क्या बनता है, एन एरोबिक में क्या बनता है, किसके अंदर एरोबिक है, किसके अंदर एन एरोबिक है, ये सारी बातें हैं। आगे देखिए, अगला है आपका ग्लैंड्स। तो देखो आपके ग्लैंड्स जो आपके एंडोक्राइन ग्लैंड है कि भाई सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है, सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है, कौन सी ग्रंथि कौन सा हार्मोन स्रावित करती है, इस हार्मोन को क्या भी कहा जाता है, ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। एंडोक्राइन सिस्टम है एक तो अपना, और एक है अपने यहाँ पर सर्कुलेटरी सिस्टम। सर्कुलेटरी सिस्टम में सबसे पहला तो आप जो ब्लड है, रक्त है, उसको बिल्कुल पढ़ लेना अच्छे से। ब्लड जो है अपना टिश्यू के अंदर भी आता है और सर्कुलेटरी सिस्टम के अंदर भी अपन इसको पढ़ते हैं कि इसकी पीएच कितनी होती है, इसका काम क्या होता है, किन किन कंपोनेंट से मिलके बना है ये। फिर अपन बात करेंगे इसके बाद कि ब्लड ग्रुप, रक्त समूह, मम्मी का ब्लड ग्रुप ये है, पापा का ये है, तो बच्चे का क्या होगा, या फिर ए वाले को किसका ब्लड दिया जा सकता है, यूनिवर्सल डोनर किसे कहते हैं, ऐसे क्वेश्चन आपके वहां पर देखने को मिलते हैं। ठीक है, हृदय की संरचना, रक्त का संगठन, रक्त का थक्का कैसे जम रहा है, रक्त समूह क्या है, लसिका ग्रंथियां, एंटीजन एंटीबॉडी, अंतःस्रावी ग्रंथि और उनके हार्मोन। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पर पढ़नी है, सर्कुलेटरी सिस्टम और आपका एंडोक्राइन सिस्टम। अगला देखो नर्वस सिस्टम आ गया। नर्वस सिस्टम में आपको पूरी खोपड़ी पढ़नी है अपनी, ठीक है भाई, कैसे चल रही है, कौन सा भाग क्या काम कर रहा है। अब जब खोपड़ी पढ़ोगे तो अपनी स्पाइनल कॉर्ड भी पढ़नी पड़ेगी, क्योंकि वही तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम में आ रही है। तो आपको जो आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम है वो कैसे फंक्शन कर रहा है, आपके सेंसरी ऑर्गन कौन कौन से हैं, जैसे कि आँख, कान, इनकी संरचना भी पढ़नी है आपको, न्यूरॉन की संरचना, तंत्रिका संवेग, ये पढ़ना है। इसके बाद है पेशीय तंत्र, तो पेशियों के प्रकार, पेशीय संकुचन कैसे हो रहा है, ये चीजें पढ़नी है। फिर है आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम, तो रिप्रोडक्शन पढ़ना है कि आपका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ह्यूमंस के अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, लैंगिक जनन, तो आपके ह्यूमंस में आपको सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पढ़ना है, male reproductive system, female reproductive system, और आपके डिजीज कौन कौन सी होती है मानवों के अंदर, बैक्टीरिया से होने वाली, वायरस से होने वाली, प्रोटोजोआ, फंगस, हेलमिन्थीज, इन सब को पढ़ोगे आप ट्रिक के साथ, बिना ट्रिक के रटना नहीं है, ट्रिक से पढ़ोगे तो बढ़िया एग्जाम के अंदर सीधा क्वेश्चन लगा के आओगे, रटने बैठोगे तो धरे रह जाओगे। ठीक है, ये आपको पूरी ट्रिक से पढ़नी है। फिर आपके यहाँ पर ये सारी डिजीज हो गई। फिर बायोलॉजिकल इवोल्यूशन आपको देखना है, जैव विकास, जंतुओं का आर्थिक महत्व। आई के नहीं आई बात समझ में? अब देखो यहाँ पर बात आती है फिजिक्स की। ये तो हुआ भाई बायोलॉजी में। बायोलॉजी में सिंपल आपको याद रखना है, पूरा ह्यूमन फिजियो पढ़ना है, जिसके अंदर डाइजेस्टिव आ गया, रेस्पिरेटरी आ गया, एक्सक्रीशन आ गया, रिप्रोडक्टिव आ गया, human health, disease, food nutrition, सारी चीजें आपको वहां पर पढ़नी है।
अब बात करते हैं यहाँ पर फिजिक्स की। फिजिक्स के अंदर कौन कौन से टॉपिक आपके कवर होने वाले हैं इस पेपर के अंदर। 100 नंबर, 100 क्वेश्चन जो है आपके आने वाले हैं। कितने नंबर के? 200 नंबर के। तो टारगेट बना लो कि ये 200 नंबर तो अपन लाके ही रहेंगे साइंस के अंदर, ठीक है। देखो फिजिक्स का जो टॉपिक है, दृढ़ पिंड गतिकी, बल आघूर्ण, कोणीय संवेग, संरक्षण, इनके नियम क्या है, इनके फॉर्मूले, इनकी इकाइयों के क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाते हैं कि इनकी यूनिट क्या है, वो सारी चीजें। आगे देखो दूसरा है थर्मोडायनेमिक्स, इनका पहला दूसरा नियम कौन सा है, ऊष्मा गतिकी का पहला नियम बताओ, दूसरा नियम बताओ, किसे कहते हैं, वो हो जाएगा अपना। हीट इंजन, ऊष्मा इंजन, प्रशीतक, ये सारे देखने हैं। इसके बाद देखो थर्ड है आपका दोलन, सरल आवर्त गति और उसके उदाहरण। फिर आपके यहाँ पर वेव्स यानी कि तरंगे, तरंगों के अध्यारोपण का सिद्धांत, डॉपलर प्रभाव। आपके फिजिक्स में जो प्रभाव है ना, सारे इफेक्ट्स, वो बड़े काम की चीजें हैं। यूनिट से आपकी इकाइयाँ, ये बड़ी काम की चीजें हैं। जो लॉज है, नियम है, ये बड़ी काम की चीज है, ठीक है। और आपके जो फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, ये बड़े काम की चीज है, ठीक है। ये बड़ी चीजें आती है एग्जाम के अंदर आपके। देखो आगे इलेक्ट्रोस्टैटिक के अंदर आपके कूलाम का नियम, विद्युत क्षेत्र, गाउस का नियम, उसके अनुप्रयोग, नियम ही नियम पढ़ने हैं आपको फिजिक्स के अंदर सारे। फिर देखो विद्युत धारा, किरचॉफ का नियम, व्हीट स्टोन सेतु, आपके मीटर सेतु, विभव मापी, ये सारी चीजें आपको पढ़नी है। इसके बाद ऑप्टिक्स के अंदर, प्रकाशिकी के अंदर आपको व्यतिकरण, विवर्तन, ध्रुवण, ध्रुवण मापी, सूक्ष्मदर्शी व दूरदर्शी, ये सारी चीजें पढ़नी है। एटम, आपके परमाणु, हाइड्रोजन परमाणु का बोर मॉडल आपको पढ़ना है। तो ये बात हो गई अपनी यहाँ पे। आगे देखो न्यूक्लियाई नाभिक में द्रव्यमान क्षति, नाभिकीय बंधन ऊर्जा, नाभिकीय विखंडन और संलयन की कैसे हाइड्रोजन बॉम्ब बना रहे हैं, ठीक है, ये सारी चीजें। फिर आपके अर्धचालक इलेक्ट्रॉनिकी, पीएन संधि, ट्रांजिस्टर, तर्क द्वार, डायोड, दृष्टिकारी के रूप में और जीनर डायोड, ये सारी चीजें आपको पढ़नी है फिजिक्स के अंदर। जो चार पांच चीजें बताई है मैंने, उन पे बेसिकली आपको मेजरली रूप से ध्यान देना है। बात करते हैं अब यहाँ पर केमिस्ट्री की। भैया बायोलॉजी हो गया पूरा, भैया केमिस्ट्री की अपन बात करेंगे, फिजिक्स हो गया पूरा। केमिस्ट्री में आपके क्या क्या आने वाले हैं, तो देखो भाई आवर्त सारणी, आवर्त सारणी तो रट लो। आवर्त सारणी एक ऐसी चीज है जिसमें से धातु अधातु के क्वेश्चन, उपधातु के क्वेश्चन खूब भतेरे बनते हैं, एलिमेंट्स के क्वेश्चन खूब भतेरे बनते हैं। तो आवर्त सारणी तो ऐसी चीज है जिसको तुम रट लोगे, जितना जल्दी पढ़ लोगे उतना जल्दी बढ़िया रहेगा।
देखो आपके जो है प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, परमाणु के मूलभूत कण प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन है, इनके बारे में आपको पढ़ना है। रदरफोर्ड का मॉडल पढ़ना है। इसके बाद आपके क्वांटम संख्या पढ़नी है, क्वांटम नंबर, पॉली का जो है अपवर्जन सिद्धांत पढ़ना है, आउफबाउ सिद्धांत पढ़ना है, जो आपके ऑर्बिटल्स है एस पी डी एफ, इसमें कितने कैसे इलेक्ट्रॉन भरते हैं, ये सारी चीजें पढ़नी है आपको, कक्षकों के प्रकार, ठीक है। आगे देखो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल, जो आधुनिक आवर्त सारणी है वो भी पढ़नी है। पहले आपको डोबेराइनर का भी देखना है, न्यूलैंड का अष्टक नियम भी देखोगे, मेंडलीव की आवर्त सारणी भी देखोगे, फिर आपके मॉडर्न पीरियोडिक टेबल भी देखोगे, ठीक है। फिर उसके बाद आपके परमाणु गुणधर्मों में परिवर्तन, विभव, इलेक्ट्रॉन बंधुता, विद्युत ऋणता, ये सारी चीजें आपको पढ़नी है। आगे है आपका यूनिट सेकंड के अंदर एस ब्लॉक और पी ब्लॉक एलिमेंट्स। तो मैंने क्या कहा कि पीरियोडिक टेबल ऐसी चीज है जो कि आपको बिल्कुल नींदों में भी याद होनी चाहिए। कौन आपके अल्कली मेटल्स है, कौन आपकी इनर्ट गैसेस है, कौन आपके हैलोजन एलिमेंट्स है, कौन आपकी मेटल है, कौन नॉन मेटल है, कौन मेटलॉइड है, ये सारी चीजें। देखो यहाँ पर सामान्य परिचय एस ब्लॉक और पी ब्लॉक एलिमेंट्स का, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आपको लिखना आना चाहिए, प्राप्ति, ऑक्सीकरण अवस्था इनकी आनी चाहिए। फिर देखो आप भौतिक व रासायनिक गुणों में प्रवृत्तियां और अक्रिय युग्म प्रभाव, ये सारी चीजें पढ़नी है आपको इस यूनिट के अंदर। अगली जो यूनिट है वो है केमिकल इक्विलिब्रियम की। इसमें देखो आप साम्य की प्र-, को प्रभावित करने वाले जो कारक है वो देखने हैं। फिर आपके उत्क्रमणीय अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया, रिवर्सिबल इरिवर्सिबल रिएक्शंस देखनी है। फिर आपके यहाँ पर ली शातलिए का सिद्धांत देखना है। आगे देखिए यहाँ पर अगली यूनिट जो है वो आपकी कौन सी है, आयनिक साम्य। तो इसमें आपको क्या क्या पढ़ना है, एसिड बेस पढ़ना है, पीएच पढ़ना है, सॉल्ट भी पढ़ना रहेगा इसमें थोड़ा बहुत आपको, समायन प्रभाव, बफर विलयन, अम्ल क्षार, अनुमापन। अगली यूनिट है आपकी गैसेस स्टेट की। इसमें इनके गुणधर्म, बॉयल का नियम, चार्ल्स का नियम, आवोगाद्रो का नियम, इस पूरी यूनिट के अंदर नियम ही नियम पढ़ने हैं, चार्ल्स का, आवोगाद्रो का, बॉयल का, डाल्टन का, आदर्श गैस समीकरण। ठीक है भाई। आगे देखो आपके यहाँ पर ग्राहम का नियम और आपके गैसों का अणुगति सिद्धांत, इस वाली यूनिट के अंदर पढ़ना है गैसेस स्टेट में। आगे बात करते हैं, अगली है लिक्विड स्टेट। सारी स्टेट अलग अलग दे रखी है, इन सबके अलग अलग नियम आपको पढ़ने हैं। नियम से क्वेश्चन सीधा बनता है कि ये नियम किसका है, ये नियम किसका है, इस नियम के अकॉर्डिंग कौन क्या कहता है, है ना।
अगला देखो, द्रव अवस्था में द्रवों के गुणधर्म, वाष्प दाब, पृष्ठ तनाव, श्यानता, ये सब चीजें पढ़नी है। अगली यूनिट है सॉलिड स्टेट, तीनों जो है अपनी आ गई है। ठोस के गुणधर्म, ठोसों का वर्गीकरण, इकाई कोशिका व उनके प्रकार, क्रिस्टल संकुलन। अगला देखिए सामान्य आयनिक यौगिकों की संरचना, क्रिस्टलों में त्रुटियां, ये आपको देखनी है। अगली यूनिट देखिए यहाँ पर विलयन, सॉल्यूशन में आपको पढ़ना है कि किसको मिलाया जाता है उसको विलेय कहते हैं, किस में मिलाया जाता है उसको विलायक कहते हैं, फिर दोनों मिलके विलयन बनाते हैं। ऐसे क्वेश्चन आपको देखने हैं कि ठोस को द्रव में मिलाते हैं, फिर ठोस को गैस में मिलाते हैं, इन सबको क्या क्या कहा जाता है, ठीक है। फिर इसके बाद आपको मोलरता, नॉर्मलता, फॉर्मलता, मोललता, मोल भिन्न, भार प्रतिशत, ये सारी चीजें देखनी है। फिर आपके है यहाँ पर विलयनों के प्रकार की गैसीय विलयन, द्रव्य विलयन, ठोस विलयन, राउल का नियम, आदर्श व अनादर्श विलयन, और यहाँ पर विलयन के अणु संख्या गुणधर्म आपको देखने हैं सॉल्यूशन यूनिट के अंदर। आगे जो यूनिट है वो अपनी है कार्बनिक यौगिकों का नामकरण और सामान्य गुणधर्म। इसमें देखो जो आप बनाते हो एल्कीन, एल्काइन, एल्कीन, एल्केन, फिर आपके फंक्शनल ग्रुप्स, उनके नामकरण कैसे करते हैं वो पूरी स्ट्रक्चर बना के, वो सारी चीजें आपको पढ़नी है। अभिक्रियाओं के प्रकार पढ़ने हैं जिसमें प्रतिस्थापन, योगात्मक विलोपन, अभिक्रिया सारी आपको देखनी है, ठीक है। आगे देखिए इलेक्ट्रॉन स्नेही और नाभिक स्नेही देखना है, आपके प्रेरण प्रभाव, इलेक्ट्रोमेरी प्रभाव देखना है, फिर आपके अनुनाद, अंति संयुग्मन, त्रिविम प्रभाव देखना है, आपके जो है समावयवता देखनी है, ये सारी चीजें आपको इस यूनिट के अंदर पढ़नी है। और आपके यहाँ पर ये लास्ट यूनिट है हाइड्रोकार्बन्स की, तो जो आपके हाइड्रोकार्बन बन रहे हैं ना वो कौन से, एल्केन, एल्किन, एल्काइन, इनके फॉर्मूले याद कर लेना, C N H two N plus two, C N H two N, C N H two N minus two, ये वाले, और कैसे इनका नामकरण करोगे, फॉर्मूले कैसे बनाओगे, ये सारी चीजें, ठीक है। फिर आपके हाइड्रोकार्बन्स का प्रिपरेशन कैसे किया जाता है वो सारी चीजें देखनी है, और आपके इनके भौतिक गुण और रासायनिक गुणधर्म आपको देखने हैं। तो ये बात हुई अपनी यहाँ पर लैब असिस्टेंट के साइंस के सिलेबस की। 200 मार्क्स के ये क्वेश्चन आपके आने वाले हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के अंदर। तो तैयारी बढ़िया से कीजिए, बहुत लंबा चौड़ा सिलेबस है साइंस का, तो पढ़ना चालू कर दो। जो जो टॉपिक आपके वीक हैं उनको पहले पढ़ लो, जिससे आपके एग्जाम तक एकदम सॉलिड हो जाए, ठीक है। तो टॉपिक पढ़ने चालू कर दो, नोट्स बनाने चालू कर दो, क्वेश्चंस निकालने चालू कर दो। और आपको ये क्लासेस अगर देखनी है कुछ टॉपिक की तो रिकॉर्डेड क्लासेस आपकी अवेलेबल है, आप वहां से रिकॉर्डेड क्लासेस भी देख सकते हैं। तो खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, धन्यवाद।